नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूटूब चनल एसकलेपिय सहर वेदर में दोस्तों आज के वीडियो में हम लाये हैं आपके लिए ओक्सीमीटर वाटीज ओक्सीमीटर ओक्सीजन लेबल क्यों घट रहा है इतना ओक्सीजन लेबल सही रखने के क्या उपाय है एक हैल्दी व्यक्ति के सरीर में ओक्सीजन लेबल कितना होना चाहिए इन सारी बातों की चर्चा आजंग करेंगे दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो ऑक्सीमीटर क्या है ऑक्सीजन के अन्य अंत्रित होने से क्या नुक्सान है क्यों घटता है ऑक्सीजन का लेबल और क्या हमें साउधानिया बरतनी है क्या ऐसा हम फाय कौन सा फूड अपने डेली लाइफ में यूज करें ज ओक्सीमीटर क्या है ओक्सीमीटर हमारे शरीर में ऑक्सीजन के लेबल को जाचने के लिए उज होता है ये छोटा सा क्लिप जैसा होता है एक को टेबल उपकरण है इसकी मदद से हम अपने उंगलियों में इसे फसा कर अपने शरीर में ऑक्सीजन के लेबल के बारे में पता कर जाता है हमारे आहार में यदि आयरन इक तो भोजन नहीं है तो ऑक्सिजन लेवल घड़ जाता है इन सब के चलते हमारे शरीर में बहुत सारी हर्मोनल्स प्रॉबलम होना चालू हो जाता है जिससे हमारे लिए एक जानलेवा इस्थितिवत पन हो जाती है इन सारे चीजों को चेक करने के लिए कही हमारे बॉड्य मोशीजन लेवल घड तो नहीं गया है इसकों चेक करने के लिए अउक्सिमेटर एप उपकरण है अब बात यह आती है कि उक्सिमेटर से जब हम उक्रॉट जास्ते हैं तो एक हेल्दी युमन के बॉड़ी में इसक пож़न का लेवल कितन होना चाहिए तो एक स्वास्त सरीर में oxygen का जो इस्तार है वो 95-100 प्हेश में होना चाहिए यदि ये लेबल अनियंतरित है ये लेबल घट गया है तो हमें तुरंत ही एक्सपर्ट से doctor से कंसल्ट करना चाहिए क्योंकि oxygen लेबल अनियंतरित होने से हमें द्रेन डैमेज, हमारे सुगर लेबल यदि हम सुगर के पेसेंट हैं तो हमारे सुगर लेबल जो है वो अनियंत्रित हो जाता है, हार्ट एटेक की संभावना बढ़ जाती है, अचानक ऑक्सिजन लेबल कम हो जाने से हमारा शरीर अस्वस्त हो जाता है और हार्मोन अनियंत्र हो जाती है इसलिए oxygen लेबल जैसी घटे हमें डॉक्टर से consult जरूर करना चाहिए आईए जानने की कोशिश करते हैं कि हमारे सरीर में अचानक कि ये oxygen लेबल क्यों घटने लगता है हमारे सरीर में oxygen लेबल घटने के बहुत से कारण हो सकते हैं जैसे में की undisciplined life style समय से न उठना समय से न सोना इत्यादी सामील है physical activity में कमी होना है मैं daily physical activity करनी चाहिए लेकिन हमारे physical activity में बहुत सारी कमी आ गई है बहुत सारे ऐसे work हैं जिनके लिए बहुत सारे उपरण आ गया है तो हम फिजिकल एक्टिविटी में हमारी बहुत ज़्यादा कमी है इसके अलाबा भुजन में आयरन युक तो भुजन नहीं सामिल है घर में प्रॉपर वेंटिलेटर की सुभिधा भी नहीं मौजुद होती है हम ऐसे life style में जी रहे हैं जहां पर वेंटिलेशन या जहां हम सो रहे हैं वहां पर प्रॉपर रोष्णी प्रॉपर हवा नहीं आ रही है जिसके चलते दिन प्रती दिन हमारे बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल घटता जाता है इस ऑक्सीजन लेवल को सही रखने के कुछ हुपाय है जैसे हमारे घर में वेंटि इसके अलावा खाने में आयरनीक तो फुड का जरूर इस्तमाल करना चाहिए अपनी दिन चर्या जो डेली की दिन चर्या है हमारी उसमें सुधार लानी चाहिए ताकि हमारा ऑक्सीजन लेवल बढ़ सके सही समय से सूना है सही समय से जगना है इत्यादी शामिल करना हमारे फेफडों में ऑक्सीजन की मत्रा जाए और फिर जो हमारे शरीज से कारवन है वो निकल सके सही प्रॉपर ढ़ंग से इसके अलावा अपने भोजन में अंकुरित अनाज जरूर खाएं जिससे हमें आयरन की कमी पूरी होती है ऑक्सीजन लेबल सही करने के लिए यहां अपने घरों में इस्तमाल कर सकते हैं जैसे अंकुरित अनाज हो, केला, कीवी, दही, गाजर, शकरकंद, नेबू, लासुन, इत्यादी यह सारे फूट सामिल है जो कि हमारे बोडी में ऑक्सीजन के इस्तर को सही रखने के लिए काफी हमारी मददगार है आज की सेशन में ह अबने जाना की ओक्सीजन के अणियन त्रित होने से क्या-क्या नुफसान हो सकते हैं ऑक्सीजन का लेबल अचानक क्यों घट रहा है, क्या हमें घाना चाहिए, किस तरह का दिन चर्या हमें रखना चाहिए, त्यादी इन सारी बातों के उपर हमने चर्चा किया, तो I hope दोस झाल झाल